तो yes welcome to electrical department. Jindal steel and power company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है। इसमें डिप्लोमा, बीई और बीटेक के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी आपको CTC प्रोवाइड कर रही है, 6.3 एलपीए का CTC देखने को मिल जाएगा। परमानेंट Job है, किसी प्रकार का कॉन्ट्रैक्चुअल Job नहीं है। पर देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट पहले बता देते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, BE BTech diploma in specific branch apply कर सकते हैं और इसमें मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। तो अगर आप फिट होते हो इन सभी क्राइटेरिया में तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो ये वीडियो आप छोड़कर जा सकते हो। और अगर आप वीडियो को छोड़ रहे हो तो वीडियो को लाइक कर देना ताकि ये वीडियो उन स्टूडेंट तक पहुँच सके जो इस वैकेंसी के लिए इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल हैं। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। यहाँ पर आपको बता दें ये वैकेंसी पोस्ट की गई है लिंक्डइन पर, जो कि निकिता शर्मा है, assistant manager Jindal steel and power company की एचआर हैं। इनके द्वारा ये वैकेंसी जो है लिंक्डइन पर पोस्ट की गई है। कंपनी का नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं, Jindal Steel and Power की तरफ से ये रिक्रूटमेंट निकाली गई है। जो आपका डिपार्टमेंट होगा, इसमें वर्क होगा वो railway project and maintenance department में वर्क देखने को मिल जाएगा, क्योंकि अभी Jindal steel and power company का रेलवे प्रोजेक्ट चल रहा है तो उसी में आपको ये रिक्रूटमेंट निकाला गया है। डायरेक्ट यहाँ पर देख सकते हैं अप्लाई लिंक दिया गया है कि आप इस वैकेंसी के लिए कैसे अप्लाई करेंगे। लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कौन कौन सी पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। जॉब डिस्क्रिप्शन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं पीडब्ल्यूआई यानी कि परमानेंट वे इंस्पेक्टर की वैकेंसी निकाली गई है। इसमें इसमें देख सकते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन आपका दिया गया है, यानी कि अगर आप इसमें सिलेक्ट होते हैं तो आपका क्या वर्क देखने को मिलेगा। इसके बाद ओ एच ई डिपार्टमेंट में वैकेंसी है, यानी कि ओवरहेड इक्विपमेंट में, तो इसमें भी वैकेंसी निकाली गई है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप यानी कि सिग्नल एंड टेलीकॉम डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकाली गई है। और चौथा वैकेंसी है इसमें techno commercial and store management, ठीक है। यहाँ पर आपको बता दें जो रेलवे प्रोजेक्ट से संबंधित वर्क होते हैं इसमें वैकेंसीज निकाली गई हैं, जो कि सिग्नल एंड टेलीकॉम है, इसमें डिप्लोमा वाले भी एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम डायरेक्ट अप्लाई लिंक पर क्लिक कर देते हैं और जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको बताते हैं और साथ ही बताएंगे इस वैकेंसी के लिए आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे। जैसे ही आप अप्लाई लिंक पर क्लिक करेंगे आपको इस प्रकार का फॉर्म ओपन होकर आ जाएगा। Requirement in railway project and maintenance Jindal steel and power, यानी कि जो वैकेंसी निकाली गई है Jindal Steel and Power की तरफ से, रिक्वायरमेंट जो है railway project and maintenance department में आपको वर्क देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको सिंपली अपना ईमेल आईडी फिल करना है, इसके बाद आपको अपना नेम फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं क्वालिफिकेशन कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं आपको बता दें। तो अगर आपने डिप्लोमा किया है civil engineering में तो आप इसमें एलिजिबल हैं, बीटेक किया है सिविल में तो एलिजिबल हैं, या फिर आपके पास रेलवे प्रोजेक्ट से संबंधित कोई भी एक्सपीरियंस है, कोई भी स्किल है तो आप यहाँ पर अदर पर क्लिक करके आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका प्रोफाइल जरूर शॉर्टलिस्ट होगा क्योंकि ये vacancy mainly railway project and maintenance department के लिए ही निकाला गया है। टोटल एक्सपीरियंस की बात करें तो मिनिमम वन ईयर का एक्सपीरियंस भी अगर है आपके पास डिप्लोमा, बीई, बीटेक से रिलेवेंट फील्ड में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और मैक्सिमम इसमें देख सकते हैं फाइव ईयर, टेन ईयर या फिर टेन ईयर से ज़्यादा एक्सपीरियंस है तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
अप्लाई किस पोजीशन के लिए कर रहे हैं तो हमने आपको बता दिया चार पोजीशन के लिए वैकेंसी निकाली गई है। पीडब्ल्यूआई यानी कि परमानेंट वे इंस्पेक्टर और ओवरहेड इक्विपमेंट और S N T signal and telecom में techno commercial and store management, या फिर आप किसी अदर पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप इसमें अदर भी क्लिक कर देंगे। जो भी आपके रिज्यूम में स्किल्स होगी, जो एक्सपीरियंस होगा, उसके हिसाब से आपको वहाँ पर वैकेंसीज देखने को मिलेगा। करंट कंपनी यानी कि इसमें वन ईयर का मिनिमम एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, तो आप किस कंपनी में आप वर्क कर चुके हैं वन ईयर, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। और करंट क्या आपका पोजीशन था उस कंपनी में, और यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। इसके बाद यहाँ पर आप किस जो भी कंपनी में आप वर्क किए हैं, यानी कि जो एक्सपीरियंस है आपके पास, क्या रोल था उसमें आपका। इसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर और मेन है इसमें यहाँ पर रिज्यूम, ठीक है। आप लोग रिज्यूम यहाँ पर अपना लेटेस्ट रिज्यूम बना सकते हैं। देखिए रिज्यूम बनाने के लिए आप लोग कैनवा का यूज़ कर सकते हैं, उससे एक प्रोफेशनल रिज्यूम बन जाता है। अगर आपको नहीं बनाना आ रहा है तो आप हमसे व्हाट्सएप पर पूछ सकते हैं, वहाँ पर आपको हम गाइड कर देंगे कि एक प्रोफेशनल रिज्यूम कैसे बनाएं। और यहाँ पर आपको पहले बता चुके हैं railway project and maintenance department से रिलेटेड वर्क है, तो उससे संबंधित आपके पास एक्सपीरियंस, उससे संबंधित आपके पास स्किल होना चाहिए, तभी आपका प्रोफाइल यहाँ पर शॉर्टलिस्ट हो जाएगा, ठीक है। केवल डिप्लोमा करने के बाद आप खाली बैठे रहेंगे तो आपका प्रोफाइल कहीं भी शॉर्टलिस्ट नहीं होगा। आप अपने अंदर स्किल को ऐड करिए, स्किल को सीखिए और किसी भी कंपनी में वर्क कर लीजिए एक या दो ईयर, जहाँ भी एक अच्छी कंपनी मिलता है, तो इससे क्या होता है आपका रिज्यूम अच्छे से तैयार हो जाता है, उसमें आप एक्सपीरियंस भी इंक्लूड हो जाता है, तो किसी कंपनी में शॉर्टलिस्ट होने का चांस ज़्यादा रहता है। तो यहाँ पर इस प्रकार से आपको रिज्यूम फिल करने के बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। सैलरी की बात आपको बता दें तो यहाँ पर ऑफिशियल सैलरी जो है डिस्क्लोज नहीं किया गया है, लेकिन अदर वेबसाइट से मतलब कि जो एम्प्लॉयज़ वहाँ पर वर्क कर रहे हैं उससे पता चलता है कि इसमें जो सैलरी आपको देखने को मिलेगा seven to eight L P A का सैलरी देखने को इसमें मिल जाएगा। Job लोकेशन उन्होंने बता दिया, रायगढ़ जो अंगुल में आपका Job लोकेशन है वहीं पर आपको Job लोकेशन देखने को मिल जाएगा, या फिर कंपनी के रिक्वायरमेंट के अनुसार जहां भी इनका प्रोजेक्ट होगा वहां पर आपको Job लोकेशन देखने को मिल जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो कोई भी असेसमेंट इसमें नहीं होगा, डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से इसमें सिलेक्शन होगा, ठीक है, क्योंकि ये वैकेंसी जो है फ्रेशर के लिए नहीं है, एक्सपीरियंस के लिए है, तो एक्सपीरियंस के लिए कोई भी असेसमेंट नहीं कंडक्ट किया जाता है, डायरेक्ट इंटरव्यू के माध्यम से इसमें सिलेक्शन होता है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, इन क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो तो इस वैकेंसी के लिए जरूर से अप्लाई करना। और इसी प्रकार से टेक्निकल डिपार्टमेंट की जितनी भी वैकेंसीज आती हैं diploma, B E, B tech, I T I की, वो टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देते हैं। यहाँ पर seven thousand plus student already join कर चुके हैं, तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।